जय हिंद दोस्तों, स्वागत है एक बार फिर से एक नए वीडियो में। मैं शिवम, आप देखना शुरू कर चुके हैं window classes. कैसे दोस्तों, I hope बहुत ही अच्छे होंगे। आज के वीडियो में हम बात करेंगे छत्तीसगढ़ सब इंस्पेक्टर भर्ती आई है, उसमें विभिन्न प्रकार के पद दिए गए हैं। तो बहुत सारे लोग कंफ्यूज है कि किस पद में अप्लाई करें। ठीक है दोस्तों, बहुत सारे लोगों को पता नहीं है कि कौन से पद में क्या काम करना पड़ता है, कहाँ पे posting होती है, कितनी salary मिलती है, ये सभी चीज़ जानकारी आपको इस वीडियो में मिलेगी। इस वीडियो को आप लोग कंप्लीट अंत तक ध्यान से देखिएगा, आपको फॉर्म अप्लाई करते समय पद चुनने में आसानी होगी। ठीक है दोस्तों, इस वीडियो में हम बात करेंगे एसआई के बारे में, सूबेदार के बारे में और प्लाटून कमांडर के बारे में। तीनों के बारे में कंप्लीट जानकारी रहेगी दोस्तों। तो चलिए वीडियो शुरू करते हैं। तो सबसे पहले हम बात करते हैं salary की। salary कितनी मिलती है, तो आप लोग की जानकारी के लिए बता दूं दोस्तों, तीनों की बेसिक salary पैंतीस हज़ार होती है, बट प्लाटून कमांडर में टीएडीए मिलाकर सबसे ज़्यादा वेतन बनता है। ठीक है दोस्तों, तो अगर आप salary के बेस पे चुनना चाहते हैं तो आप प्लाटून कमांडर चुन सकते हैं। अगर प्लाटून कमांडर में आप जाते हैं तो वहाँ पे आपको salary ज़्यादा मिलेगी। ठीक है दोस्तों, सेकेंड है दोस्तों posting कहाँ पे होती है। ठीक है, तो एसआई की बात करें तो थाना में होती है, सभी लोग को पता है, सिविल पुलिस कहा जाता है। सूबेदार की posting हेडक्वार्टर में होती है और प्लाटून कमांडर की posting दोस्तों कहीं भी हो सकती है। ठीक है, वो एक कैंप बना के भी रह सकते हैं। ठीक है दोस्तों, उनकी posting कहीं भी हो सकती है, स्थायी नहीं होती है उसकी posting. ठीक है दोस्तों, पब्लिक से दूर रहते हैं प्लाटून कमांडर और पब्लिक के बीच में रहते हैं एसआई। तो ये posting की बात हो गई। तीसरे बात करते हैं दोस्तों क्या काम करना पड़ता है। ठीक है, तीनों की हम काम की बात करते हैं। तो सबसे पहले एसआई का देखते हैं। एसआई का आप लोग को पता होगा, थाना में एसआई रहता है। ठीक है, जितने भी काम होता है थाना लेवल पे एसआई का होता है, एसआई के बाद टीआई होता है। ठीक है दोस्तों, सेकेंड है सूबेदार। सूबेदार की क्या काम होती है, सूबेदार हेडक्वार्टर में रहता है, वहाँ पे रिजर्व पुलिस फोर्स रहता है, उसकी जिम्मेदारी सूबेदार को दी जाती है। ठीक है दोस्तों, एडिशनल एसपी के सहायक के तौर पे काम करते हैं और जो रिजर्व पुलिस फोर्स रहता है उसकी देखरेख में रहता है सूबेदार। तीसरा है दोस्तों प्लाटून कमांडर। सबसे बेहतर काम रहता है प्लाटून कमांडर का। ठीक है दोस्तों, प्लाटून कमांडर को 25 से 30 कांस्टेबल की टुकड़ी दे दी जाती है और उसको मूवमेंट करना पड़ता है। अगर कहीं पे दंगा हो गया या कहीं पे आगजनी हो गई तो अपने टीम को लेकर चलते हैं। सिर्फ उसको परिवार के मुखिया की तरह रहना होता है, काम कुछ नहीं करना पड़ता है प्लाटून कमांडर को, बस देख रेख करना होता है। अगर कहीं पे काम नहीं है, कहीं पे आगजनी नहीं हुआ है तो सिर्फ कैंप पे रहेंगे और मेस का काम देखते रहेंगे। ठीक है, क्या खाने के लिए रहेगा, किसको छुट्टी देनी है, बस इतना ही देख रेख रहता है प्लाटून कमांडर का। ठीक है दोस्तों, तो मैंने तीनों का काम बता दिया, तीनों का posting बता दिया, तीनों का salary बता दिया। अब हम लास्ट में बात करते हैं सबसे ज़्यादा आराम किस में मिलता है, क्योंकि बहुत सारे लोग नेक्स्ट लेवल के एग्जाम दिला के हायर पोस्ट में जाना चाहते हैं, तो उनके लिए आपको स्टडी के लिए टाइम चाहिए। ठीक है दोस्तों, तो किस में आपको स्टडी के लिए टाइम मिलेगा मैं आप लोग को बता देता हूँ, और सबसे ज़्यादा ओवरलोड काम किस में रहता है ये भी बताता हूँ। ठीक है दोस्तों, तो सबसे ज़्यादा काम दोस्तों एसआई का होता है। ठीक है, 24 घंटे आपका नहीं होता है, कभी भी आप ड्यूटी में जा सकते हैं। ठीक है, और 24 घंटे में आप जितने भी टाइम ड्यूटी करते हैं सभी टाइम आपको काम करते रहना है, क्योंकि आप पब्लिक के बीच में रहते हैं।
आप लोग देखे होंगे थाना में कितने काम रहता है, ठीक है। और अगर छुट्टी की बात करें तो छुट्टी तो नहीं के बरोबर मिलता है एसआई में, ठीक है दोस्तों। सूबेदार की बात करें तो सूबेदार में कम है, ठीक है दोस्तों। इसमें आप पढ़ सकते हैं बट उतना ज़्यादा नहीं पढ़ सकते हैं। अगर आप पढ़ना चाहते हैं, नेक्स्ट एग्जाम की तैयारी करना चाहते हैं तो आप प्लाटून कमांडर में जा सकते हैं। प्लाटून कमांडर में आपको दिन में तीन से चार घंटे, ज़्यादा से ज़्यादा पाँच घंटे, उससे ज़्यादा आपको काम नहीं करना पड़ेगा। और कभी-कभी ऐसा होता है कि सिर्फ आपको देखना होता है, एक घंटे का आपका काम होता है। अगर आप वो एक घंटे काम भी नहीं करते तो भी चल जाएगा, आप किसी दूसरे को जिम्मेदारी दे सकते हैं, ठीक है दोस्तों। तो इस तरह से आप पूरे 24 घंटे पढ़ सकते हैं प्लाटून कमांडर में। और प्लाटून कमांडर में छुट्टी बहुत मिलती है, आप छुट्टी ले सकते हैं, बट एसआई और सूबेदार में आप छुट्टी नहीं ले सकते। इमरजेंसी केस में ही छुट्टी मिल पाएगा, अदरवाइज अगर आप प्लान करके छुट्टी लेना चाहते हैं तो बहुत रेयर केस में मिलेगा, ठीक है दोस्तों। अगर आपको आराम चाहिए और अगर आप पढ़ना चाहते हैं तो आप प्लाटून कमांडर चुन सकते हैं। इसमें salary भी अच्छी मिलती है, काम कम रहता है और पढ़ने का पूरा टाइम मिलता है, और इसमें छुट्टी भी आपको प्रॉपर मिलेगी, ठीक है दोस्तों। और इसमें प्रमोशन भी जल्दी हो जाएगा। सिविल में आपको प्रमोशन 10 साल के बाद ही मिलेगा अगर आपका काम अच्छा रहता है तो। और हमेशा आपको ओवरलोड काम करना पड़ेगा, क्योंकि थाने में टीआई के बाद आप ही का रहता है। जितने भी कांस्टेबल है, जितने भी हेड कांस्टेबल है, सभी का देखरेख आपके ऊपर रहता है। तो आज के वीडियो में मैंने जितने भी जानकारी दिया है दोस्तों, आई होप आप लोगों को समझ आ गया होगा। अब आपको पद चुनने में आसानी होगी। अगर इसके बाद भी अगर कोई डाउट रहता है, आपका कोई क्वेश्चन है तो आप हमें कमेंट कर सकते हैं। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, जब तक खुश रहे, दूसरों को भी खुश रखें। जय हिंद।